तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं paytm का अकाउंट डिलीट कैसे करते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास दो paytm account है या फिर एक से ज़्यादा paytm account है और आप एक ही paytm account यूज करते हो, दूसरा paytm account आप यूज नहीं करते हो और उसे अगर आप डिलीट करना चाहते हो तो वो कैसे करोगे, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जिस paytm account को आप डिलीट करना चाहते हो उसको आप लॉगिन कर लेना और ओपन कर लेना। उसके बाद paytm account को डिलीट करने के लिए ऊपर कोने में लोगो पर क्लिक करना है। यहाँ पे लोगो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना नाम देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे 24 four गुणिले सेवन हेल्प एंड सपोर्ट इस पर क्लिक करके इसे आपको ओपन करना है। जैसे ही आप इसको ओपन करोगे आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। थोड़ा सा यहाँ पे लोड लेगा, उसके बाद इस तरीके से आपके पास आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे स्क्रॉल करते जाना है और यहाँ पे व्यू ऑल सर्विसेज इस तरह का आएगा। बस इसको आपको ओपन करना है। जैसे ही आप इसको ओपन करोगे आपके सामने काफ़ी सारे और भी ऑप्शन आ जाएंगे। तो आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पे स्क्रॉल करते जाना है इस तरीके से। जैसे जैसे आप स्क्रॉल करोगे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, प्रोफाइल सेटिंग। बस आपको प्रोफाइल सेटिंग में आ जाना है। जैसे ही आप प्रोफाइल सेटिंग में आओगे यहाँ पे ऊपर देख सकते हो 24 four गुणे सेवन हेल्प प्रोफाइल सेटिंग और यहाँ पे चैट विथ यूज, इसको आपको टच करके इसे ओपन करना है। इसको ओपन करते ही आपके सामने इस तरह का आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो इस तरह का आ जाएगा। अब यहाँ पे देख सकते हो आपको एक ऑप्शन इसमें देखने को मिल जाएगा, I want to delete my account, देख सकते हो I want to close delete my account, ये वाला ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, इधर देख सकते हो। तो इसको आपको ओपन करना है, इसको आपको ओपन करना है। यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाएगा। जैसे ही आप इसको ओपन करोगे इसमें आपको डिलीट का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही आप इसको ओपन करोगे आपके सामने इस तरह का आने लगेगा, काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो to permanently close your Paytm account please check on, इस तरह से लिखा हुआ आ जाएगा यहाँ। तो यहाँ पे paytm account को डिलीट करने से पहले आप यहाँ पे सारा का सारा पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे देख सकते हो क्या क्या लिखा है।
आप यहाँ पे पढ़ लीजिएगा। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पे यहाँ पे आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा to permanently close your Paytm account please click on the close account button below. तो यहाँ पे ये नीचे लिखा है क्लोज अकाउंट। तो यहाँ पे Paytm account को क्लोज या डिलीट करने के लिए यहाँ पे आपको क्लोज अकाउंट पर क्लिक करना है। क्लोज अकाउंट पर जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा इस तरीके से। यहाँ पे देख सकते हो please provide the reason for closing your account, कि आप अपना Paytm account को डिलीट क्लोज क्यों करना चाहते हो। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं, हमारे पास दो Paytm account है। एक Paytm account को हम यूज करते हैं और दूसरे को यूज नहीं करते हैं, इसीलिए हम दूसरे Paytm account को डिलीट करना चाहते हैं। तो अब हम ऊपर वाले पर क्लिक करेंगे, I have two Paytm account पर। तो अगर आपके भी पास दो Paytm account है, एक से ज़्यादा Paytm account है, तो ऊपर वाले पर क्लिक कर देना है I have two Paytm account पर। उसके बाद क्लोज माय अकाउंट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपका जो अकाउंट है क्लोज हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। Your account has been successfully closed, आपके पास एक एसएमएस भी आ जाएगा ऊपर, आप देख सकते हो। उसके बाद आपको गो टू होम पर क्लिक करना है और यहाँ पे रिफ्रेश करना है इस तरीके से, यहाँ पे देख सकते हो। रिफ्रेश करना है आपको यहाँ पे इस तरीके से। अगर आप बाद में ओपन करोगे तो यहाँ पे आपका जो अकाउंट है जो आपने डिलीट किया है वो अब ओपन नहीं होगा। तो अगर आपके पास एक से ज्यादा अकाउंट है और आप जिस Paytm account को यूज नहीं करते हो, वो अगर आप डिलीट करना चाहते हो, क्लोज करना चाहते हो, तो इस तरीके से कर सकते हो।